तो discbulge के बाद जिम एक्टिविटीज़ या स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ शुरू करने से पहले आपने अपनी बॉडी पे 5 तरह के टेस्ट करने हैं ताकि आपको पता लग जाए कि हमारी बॉडी में बैक में स्ट्रेंथ आ चुकी है। सबसे पहले आपने क्या करना है, वॉक करके देखना है। अगर आप आधा घंटा वॉक कर सकते हैं तो बेस्ट है। सेकंड एक्टिविटी आपने इस तरह से नी फ्लेक्स करके एक ही पोजीशन में आपने देखना है, 1 2 3 4 5 होल्ड करिए, 1 2 3 4 5 होल्ड करिए, ये हो गया सेकंड एक्टिविटी। थर्ड में हमने करना है स्टेयर्स चढ़ के देखना है। स्टेयर्स चढ़िए, उसके बाद आपको पता लगेगा कि हम इस तरह से 2-3 बार स्टेयर्स चढ़ के देखिए, जिसमें हमारी पूरी मूवमेंट होती है पेल्विस की, हिप की, और उसमें बैक की भी स्ट्रेंथ पता लगती है। फोर्थ एक्टिविटी में हमने इस तरह से एबडक्शन करके देखना है स्टैंडिंग में। स्टैंडिंग में एबडक्शन करने से क्या होगा, जिनको बटक पेन या बैक पेन होता है उनका पता लग जाता है कि अगर उनमें ये मूवमेंट नहीं कर पाते तो अपनी स्पोर्ट्स एक्टिविटी में नहीं जा सकते। अगर ये कर पा रहे हैं तो वो स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ को कंटिन्यू कर सकते हैं। और लास्ट फिफ्थ आती है हमारी प्लैंक। तो प्लैंक पोजीशन में जाके देखिए, उसमें आपको पता लग जाएगा कि हमारी स्ट्रेंथ बन चुकी है। उसके बाद अपनी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ या भागने वाली एक्टिविटीज़ को आप कंटिन्यू कर सकते हैं।